हेलो एवरीवन, मैं एकता शर्मा आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल, मेरा जो इंग्लिश चैनल है इंग्लिश विद एकता शर्मा उस पर। और आज का हमारा टॉपिक है जो फिगर ऑफ स्पीच अपना चल रहा था, दो वीडियो इसकी पहले से ही मैं अपलोड कर चुकी हूँ, इसका पार्ट थ्री है वो मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ। अपने छह जो फिगर ऑफ स्पीच है वो कंप्लीट हो चुके हैं और आज है वो सातवां जो अपना फिगर ऑफ स्पीच है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आप इसको बोल सकते हो। जो मैं आज करवा रही हूँ उन तीनों में से एक है वो एग्जाम में पक्का आता है, हर साल आता है, कंफर्म आता है। जो कॉन्ट्रास्ट बेस्ड पे जो तीन जो अपने फिगर ऑफ स्पीच है उसको आज करेंगे। तो कॉन्ट्रास्ट जो बेस्ड है वो कौन से, कॉन्ट्रास्ट बेस्ड मीन्स जो विपरीत होते हैं एक दूसरे के, मतलब विरोधाभास को लिए हुए जो होते हैं, जो कॉन्ट्रास्ट होते हैं, विरोधाभासी होते हैं, ऐसे तीन होते हैं। इन तीनों में जो माइनर डिफरेंस है वो होता है, जैसे एंटीथेसिस है, ऑक्सीमोरन है और एक पैराडॉक्स है। इन तीनों में माइनर डिफरेंस होता है, लेकिन वो डिफरेंस ही यहाँ पे आपको समझना है जो एग्जाम में आपका जो क्वेश्चन है वो सही करवाएगा। तो इतनी भी ये टफ नहीं है, एकदम इजीली मैं आपको यहाँ पे समझाऊँगी कि एंटीथेसिस क्या होता है। देखो एंटीथेसिस, एंटीथेसिस में क्या होता है कि दो जो अपोजिट जो आइडिया होते हैं, विचार जो होते हैं, जो कि अपोजिट होते हैं देखने में, उन अपोजिट आइडियाज का जो एक सेंटेंस होता है उसमें एंटीथेसिस को यूज में लिया जाता है। देखो antithesis is a figure of speech in which the exact opposite ideas are conveyed. Exact opposite idea, exact मतलब एकदम से वो एग्जैक्ट मतलब एग्जैक्टली वो अपोजिट होते हैं। दो आइडियाज दिए हुए होंगे, दोनों एग्जैक्टली एक दूसरे से अपोजिट होंगे, तो उनको क्या बोलते हैं, एंटीथेसिस। तो ध्यान देने वाली बात इसमें यह है कि अपोजिट जो आइडिया है वो यहाँ पे आएँगे। अपोजिट आइडिया, अपोजिट वर्ड नहीं है यहाँ पे, आइडियाज है, दो विचार, दो विचारधाराएँ, दो विचार जो कि एग्जैक्ट एक दूसरे से अपोजिट होगी। तो आपको यहाँ पे जो मेनली आपको कई कई बार क्या होता है कि डेफिनेशन है वो भी एग्जाम में आ जाती है। जरूरी नहीं कि एग्जाम्पल देके आपसे पूछ ले कि बताओ इनमें से कौन सा यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच यूज में लिया गया है, आप, आपको ऑप्शन दे दे। लेकिन कई बार क्या होता है कि जो, जो डेफिनेशन होती है वो आ जाती है और उसके अकॉर्डिंग आपको बताना होता है। अगर मान लो पूछ ले कि अपोजिट आइडियाज वाला कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है, देन आपको याद रखना है कि ये एंटीथेसिस है। देखो इसके एग्जाम्पल देखते हैं, गिव मी लिबर्टी और गिव मी डेथ। कि गिव मी लिबर्टी, देखो दो यहाँ पे विचारधाराएँ हैं, एक दो विचार यहाँ पे, दो आइडियाज यहाँ पे दिए हैं कि गिव मी लिबर्टी, मुझे लिबर्टी दो, लिबर्टी प्रदान करो, स्वतंत्रता प्रदान करो, या फिर क्या करो, गिव मी डेथ, मुझे डेथ दो। तो एक तो हो गया स्वतंत्र करना और एक हो गया किसी को मारना, डेथ देना। तो दोनों जो चीज है वो एक दूसरे से अपोजिट है, दो विचार है लेकिन दोनों विचार क्या है, एक दूसरे से अपोजिट है।
देखो सेकेंड एग्जांपल देखो men are cruel M E N है यहाँ पे मैन इज़ काइंड ये सिंगुलर है, ये प्लूरल है। देन देखो मैन आर क्रूअल मैन है वो क्रूअल है। But man is kind but man है वो काइंड भी है। देखो दो विचार है। क्रूअल भी बता दिया काइंड भी बता दिया, किसको? मैन को दो अलग अलग विचार है वो यहाँ पे दिए हैं अपोजिट आइडियाज़ है। थर्ड देखो many are called many are called but few are chosen की बहुत सारों को बुलाया गया बट फ्यू आर चूजन लेकिन कुछ को ही चूज़ किया गया। तो अलग अलग विचार हो गए ना, बहुत को बुलाया many are called but few are chosen four देखो united we stand divided we fall कि यूनाइटेड वी स्टैंड जब हम यूनाइट रहेंगे, संगठित रहेंगे देन वी स्टैंड हम स्टैंड कर पाएँगे, हम खड़े रहेंगे बट डिवाइडेड वी फॉल अगर हम डिवाइड हो जाएँगे देन हम गिर जाएँगे। जैसे बोलते हैं, संगठन में ही शक्ति है। यूनिटी इज़ स्ट्रेंथ तो वो ही विचार यहाँ पे दो विचार दे दिए united we stand divided we fall और दोनों विचार है वो एक दूसरे से अगेंस्ट है, एक दूसरे से अपोजिट है। एक तरफ़ संगठन का दे दिया, एक तरफ़ डिवाइड का दे दिया। फिर देखो स्पीच इज़ साइलेंस की स्पीच इज़ सिल्वर जो स्पीच है वो क्या है? सिल्वर है। एक तरफ़ बोलने का बता दिया बट साइलेंस इज़ गोल्ड लेकिन जो साइलेंस है वो क्या है? गोल्ड है। दो विचार बता दिए कि बोलना है वो क्या है? सिल्वर है। बट जो साइलेंस है, चुप्पी है, वो क्या है? गोल्ड है। मतलब चुप रहना है वो बोलने से ज़्यादा बेटर होता है। तो दो है वो एक दूसरे से जो अपोजिट जो विचार है वो यहाँ पे बताए हैं। अपोजिट बताए, देखो एक तरफ़ बोलने का लिए बता दिया, एक तरफ़ चुप रहने के लिए बता दिया, एक तरफ़ यूनाइट रहने के लिए बता दिया, दूसरी तरफ़ डिवाइड का बता दिया। कहीं पे many are called but few are chosen men are cruel but man is kind तो सब में जो अपोजिट आइडियाज़ है वो यहाँ पे दिए हुए हैं। ये क्या होता है? एंटीथेसिस तो ध्यान रखना एंटीथेसिस क्या होता है? अपोजिट आइडियाज़ को लिए हुए एक सेंटेंस ये होता है एंटीथेसिस और ये कॉन्ट्रास्ट बेस्ड पे होता है। ये भी पूछ सकते हैं कि कॉन्ट्रास्ट बेस्ड पे कौन सा फिगर ऑफ़ स्पीच है। तो यहाँ पे एंटीथेसिस दे दिया। वैसे तीन होते हैं बट मान लो एंटीथेसिस भी आ सकता है ऑक्सीमोन भी आ सकता है और पैराडॉक्स भी आ सकता है। इन तीनों में से कोई भी एक नाम दे देंगे। तो ये हो गया अपना एंटीथेसिस। नेक्स्ट देखते हैं अपन ऑक्सीमोरन। ऑक्सीमोन क्या होता है? ऑक्सीमोन में भी अपोजिट आता है, कॉन्ट्रेरी जो क्वालिटी है वो आती है। दो अपोजिट वर्ड साथ साथ में आते हैं। देखो oxymoron is a figure of speech in which two contrary qualities are presented at once of the same thing. In other words, मतलब दूसरे शब्दों में एक इजीली लैंग्वेज इसकी है इस जो ऑक्सीमोन है उसको समझाने के लिए। Two words that seem opposite, two words that seem opposite are put together.
कि two words that seem opposite, दो जो अपोजिट वर्ड है जो कि एकदम अपोजिट लगते हैं देखने में, आप पुट टुगेदर उनको साथ साथ रखा जाता है। देखो oxymoron is a figure of speech in which two contradictory qualities, मतलब जो विपरीत जो क्वालिटीज है, कंट्राडिक्टरी जो क्वालिटीज है, are presented at once और द सेम थिंग। तो सेम चीज है लेकिन वो जो कॉन्ट्राडिक्टरी जो क्वालिटीज है वो एक साथ है वहाँ पे रखी जाती है। मीन्स जो टू वर्ड्स है दैट सीम अपोजिट आप पुट टुगेदर, किसमें? ऑक्सीमोरन में। यहाँ पे टू आइडियाज है, अपोजिट आइडियाज, बट यहाँ पे क्या है? टू वर्ड्स है। एंटीथेसिस में और ऑक्सीमोरन में एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि एंटीथेसिस क्या है? Opposite ideas, two opposite ideas, but oxymoron क्या है? टू अपोजिट वर्ड। बहुत जरूरी है ये चीज ध्यान रखने वाली, बहुत कंफ्यूज करती है एग्जाम में स्टूडेंट्स को ये। तो इसके एग्जाम्पल देखते हैं, आपकी जो कंफ्यूजन है वो इसमें दूर हो जाएगी। देखो एग्जाम्पल देखो, he gave me a pleasing pen, he gave me a pleasing pen. Pen है वो प्लीजिंग कैसे हो सकता है? प्लीजिंग मतलब जो अच्छा लगता है, जो खुशनुमा होता है, जो सुहाता है अपने को, बट जो पेन है वो तो दर्द देने वाला होता है। देन ये दोनों क्या हो गए? अपोजिट वर्ड हो गए। पेन है वो प्लीजिंग नहीं हो सकता। लाइफ इज बिटर स्वीट, जो लाइफ है वो स्वीट बोल सकते हैं या फिर बिटर बोल सकते हैं। बिटर स्वीट, स्वीट है वो बिटर कैसे होगा? तो स्वीट और बिटर है वो दोनों एकदम से एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, अगेंस्ट होते हैं, अलग चीज, टू अपोजिट वर्ड्स इसमें ये हो गए। तो life is bitter sweet, life है वो या तो स्वीट हो सकती है या बिटर हो सकती है। बिटर स्वीट, स्वीट है वो बिटर नहीं होता, बिटर है वो स्वीट नहीं होता, तो अपोजिट वर्ड हो गए। थर्ड देखो, an old man is the wisest fool. An old man कि ओल्ड मैन जो होता है वो क्या होता है? या तो फूल हो सकता है या वाइजेस्ट हो सकता है। वाइजेस्ट फूल यहाँ पे बता दिया, अपोजिट आ गए, वाइजेस्ट है तो फूल कैसे है, फूल है तो वाइजेस्ट कैसे हुआ? तो ये होता है ऑक्सीमोरन के अंदर जो टू अपोजिट वर्ड है, जैसे प्लीजिंग है तो पेन, पेन प्लीजिंग नहीं होता, बिटर है वो स्वीट कैसे होगा, स्वीट है वो बिटर नहीं हो सकता, अपोजिट वर्ड है। और ऐसे ही यहाँ पे देखो वाइजेस्ट फूल, वाइजेस्ट है वो फूल नहीं है, फूल है तो वाइजेस्ट नहीं है, एक ही चीज होगी। आगे देखो फोर में ही हेट लव स्टोरी, तो जो हेट है तो वो लव स्टोरी कैसे है, लव स्टोरी है तो वो हेट कैसे है। आगे देखो fifth example, it is a deafening silence. Silence है तो वो डीफ कैसे कर सकती है, बहरा कैसे कर सकती है, क्योंकि कोई यहाँ पे कोई शाउट तो है नहीं, अगर शाउटिंग हो तो वो अपने को डीफ बना दे, बट साइलेंस है वो डीफनिंग कैसे होगी, और साइलेंस किसी को डीफ कैसे कर सकती है। तो दो अपोजिट वर्ड है वो एक साथ यहाँ पे रखे जाते हैं, वो होता है ऑक्सीमोरन। क्या होता है? ऑक्सीमोरन।
देखो नेक्स्ट है पैराडॉक्स। तो एंटीथेसिस और ये जो ऑक्सीमोरन है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। आप वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले। वीडियो को देखने से पहले उसको लाइक करना, आप कमेंट करना, उसको शेयर जरूर कीजिए। इसको लाइक कमेंट करना आप बिल्कुल भी नहीं भूले। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर इसको सब्सक्राइब कीजिए, जिससे अगली नोटिफिकेशन है, वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अब अपन नेक्स्ट देखते हैं अपना पैराडॉक्स। तो पैराडॉक्स क्या होता है? पैराडॉक्स है वो भी कॉन्ट्रास्ट बेस्ड होता है। इसमें क्या होता है, एक स्टेटमेंट दिया होता है, एक कथन, एक स्टेटमेंट है वो आएगा, जो कि क्या होता है लॉजिकली अपने को क्या लगता है, एकदम कॉन्ट्रैक्ट लगता है, ये एकदम थोड़ा उसमें विरोधाभास लगता है कि ये कैसे हो सकता है। बट अगर उसमें एक सेंस होता है, उसको अगर हम सोचें तो वो अपने को सही नजर आता है। लॉजिकली तो वो सही नहीं दिखेगा, बट उसमें एक सेंस है वो छुपा हुआ रहता है, उसका एक मीनिंग निकलता है, वो होता है पैराडॉक्स। और ये एक स्टेटमेंट होता है। देन देखो, paradox is a statement that seems logically contradictory but has a sense. कि उसमें एक सेंस होता है, लॉजिकली वो अपने को कॉन्ट्राडिक्टरी दिखता है, मतलब अपने को लगता है कि नहीं ऐसा कैसे हो सकता है, बट उसमें एक सेंस है वो निकल के आता है और वो एक स्टेटमेंट होता है। देखो एग्जाम्पल के रूप में देखते हैं अपन, child is the father of man. Child is the father of man. अब चाइल्ड है वो फादर ऑफ मैन कैसे होगा? एक बच्चा है, बट इसमें एक सेंस निकल के आ रहा है कि बच्चा है, अगर वो अच्छा बच्चा है देन फादर ऑफ मैन, मतलब मैन यहाँ पे गुड मैन के लिए आया है, एक अच्छा आदमी। तो बच्चा है वो क्या होगा? फादर ऑफ मैन। अगर वो बच्चा अच्छा है तो अच्छे आदमी का पिता होगा, मतलब अच्छे जो अपने गुण है वो इस वर्ल्ड के अंदर वो फैलाएगा, बांटेगा। और जो बड़े लोग हैं वो भी बच्चे से अच्छी बातें हैं वो सीख सकते हैं। जरूरी नहीं कि बच्चों को बच्चे ही सीखते हैं, बच्चों से भी हम बहुत सारी चीजें हैं वो सीख पाते हैं। तो क्या होता है, child is the father of man. तो अगर बच्चा किसी बड़े आदमी को कोई चीज सिखा देता है, अच्छी चीज मान लो सिखा दे, किसी बच्चे से अपने को कुछ सीखने को मिले, देन वो क्या हो गया, फादर ऑफ मैन हो गया। लॉजिकली वो नहीं होता, लॉजिकली वो जो बच्चा है वो फादर नहीं हो सकता किसी आदमी का, बट इसमें एक सेंस है वो निकल के आ रहा है कि हाँ ये चीज सही है अगर इसको हम सोचे तो। सेकेंड देखो, the king is dead, long live the king. The king is dead, राजा है वो मर गया। अब राजा मर गया तो लॉन्ग लीव कैसे होगा, मतलब लंबे समय तक, लेकिन लंबे समय तक वो लीव रहेगा, लॉन्ग लीव रहेगा, कैसे अपनी मेमोरी में रहेगा वो राजा। डेड तो है, अगर वो अच्छा है तो उसकी उसकी जो अच्छी यादें हैं, जो अच्छी मेमोरीज है वो अपने माइंड में रहेगी, और अगर वो बुरा है देन फिर भी वो अपने माइंड में रहेगा। कैसे कि अच्छा रहा वो, ऐसा था वैसा था, चला गया।
देन देखो the king is dead long live the king इसमें सेंस आ रहा है। कॉन्ट्राडिक्ट लॉजिकली तो ये डिफरेंट है, ये ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि राजा है वो डेड है तो वो लॉन्ग लीव कैसे होगा? बट इसमें एक सेंस आ रहा है, वो अपनी मेमोरी में लॉन्ग लीव है। थर्ड देखो he is the best teacher who teaches nothing वो he is the best teacher कि बेस्ट टीचर कौन होता है जो टीचेज नथिंग जो कुछ नहीं सिखाता, कुछ नहीं पढ़ाता, हमें कुछ बताता नहीं है, वो बेस्ट टीचर होता है। तो कितनी गलत बात है, देखो कैसे होगा बेस्ट टीचर टीचर तो वही है जो अपने को अच्छी अच्छी चीज़ें जो बताता है, हमें पढ़ाता है, हमें समझाता है, चार चीज़ हमें सिखाता है, हमारा नॉलेज है वो बढ़ाता है, हमारे जो डाउट्स है वो क्लियर करता है तो वो होता है बेस्ट टीचर लेकिन इसमें एक सेंस तो है ही कि he is the best teacher who teacher nothing अगर टीचर कुछ पढ़ाएगा ही नहीं तो जो बच्चे हैं वो उसकी कोई मान लो कोई मिस्टेक हो गई, कोई गलती हो गई, इंसानों से गलतियाँ तो हो ही जाती है। तो टीचर जब पढ़ाएगा ही नहीं तो बच्चों को सबको ऐसा लगेगा कि हाँ ये बहुत अच्छा टीचर है, उसकी कोई फॉल्ट अपने को नहीं दिखेगी। तो वही जो बेस्ट टीचर है जो कुछ नहीं पढ़ाता। फोर्थ एग्ज़ाम्पल देखते हैं। There is no one so poor as the wealthy miser कि there is no one so poor as the wealthy miser कि इतना पुअर कोई भी नहीं है किसके जितना वेल्दी माइजर जो कि वेल्दी है, बहुत पैसे वाला है बट क्या है माइजर यानी कंजूस है। तो पैसे वाला जो कंजूस है, उससे ज़्यादा पुअर है, वो कोई नहीं हो सकता। अब पैसे वाला है तो वो पुअर कैसे हुआ? मतलब लॉजिकली ये कॉन्ट्राडिक्ट है। यहाँ पे एंटीथेसिस नहीं है ऑक्सीमोन नहीं है। यहाँ पे क्या है? पैराडॉक्स है, क्योंकि इसमें एक सेंस है, जब वो कुछ खर्चा ही नहीं करेगा, पैसे ही पैसे इकट्ठे कर लिए, और किसी चीज़ पे जब वो खर्चा नहीं करेगा देन उसकी कंडीशन कैसी हो जाएगी? पुअर के जैसी ही हो जाएगी। Next and last the sleep kept us awake the sleep kept us awake जो निंद्रा है वो हमें जगाए हुए रखती है। कैसे? क्योंकि हमें जो ड्रीम्स है वो नए नए ड्रीम्स आते हैं, हम माइंड में सोचते रहते हैं अलग अलग चीज़ें हैं वो अपने माइंड में चलती रहती है। देन स्लीप है वो क्या करती है? अपने को अवेक रखती है। तो ये होता है पैराडॉक्स जिसमें एक सेंस है वो निकल के आता है, एक स्टेटमेंट ये होता है, एक कथन है वो ये होता है और उस स्टेटमेंट में से एक सेंस निकल के आता है। दिखने में वो कॉन्ट्राडिक्टरी है, उसमें कॉन्ट्रास्ट है दिखने में बट उसमें एक अर्थ है, एक मीनिंग है, एक सेंस है। ये होता है अपना पैराडॉक्स। तो एंटीथेसिस, ऑक्सीमोरॉन और पैराडॉक्स ये तीन है वो कॉन्ट्रास्ट बेस्ड अपने फिगर ऑफ़ स्पीच है। एग्ज़ाम में पक्का आता है, इनमें से एक क्वेश्चन है वो हंड्रेड परसेंट एग्ज़ाम में आता है। देन आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर आप इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा इसको आप अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, बताइए। Okay, bye.